नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। कश्मीर पर कड़वाहट के बीच पाक से भारत को न्योता। सार्क सम्मेलन के लिए पाक पीएम ने पीएम मोदी को भेजा निमंत्रण। राजनाथ के दौरे में दिखी थी कड़वाहट, नहीं गए थे जेटली। रियो में दो मेडल मिलने के बाद भारत ने लिया सबक, अब योग की तरह ओलंपिक को भी मिशन बनाएगा भारत। अगले तीन ओलंपिक के लिए होगा कार्यबल का गठन। मुस्लिम धर्म गुरु Zakir Naik पर मोदी सरकार सख्त, Naik पर आतंकवाद निरोधी कानून के तहत दर्ज होगा मुकदमा, NGO भी होगा बैन, आतंकवाद के लिए उकसाने का आरोप। पत्नी का शव धोने वाले मामले में ओडिशा सरकार ने मानी भूल, सीएम नवीन पटनायक ने कहा ये काफी तकलीफ दे, जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का निर्देश। और अमेरिकी सरजमी पर पहला इंटरनेशनल क्रिकेट मैच आज, टीम इंडिया और वेस्टइंडीज होंगे आमने सामने। अगले दो दिनों में खेले जाएंगे दो टी ट्वेंटी मैच। पाकिस्तान ने शुक्रवार को कहा कि 19वां दक्षेस शिखर सम्मेलन 9 और 10 नवंबर को इस्लामाबाद में होगा। पाकिस्तानी विदेश विभाग ने एक बयान में कहा, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने दक्षेस सदस्यीय देशों के नेताओं को इस सम्मेलन में आने की दावत भेजी है और वह उनका इस्लामाबाद में स्वागत करने को उत्सुक है। बहरहाल ये स्पष्ट नहीं हो पाया है कि सीमा पार आतंकवाद के मुद्दे को लेकर भारत और पाकिस्तान के संबंधों में चल रहे तनाव को देखते हुए क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। इस महीने की शुरुआत में दक्षिण गृह मंत्री सम्मेलन में भाग लेने के लिए राजनाथ सिंह इस्लामाबाद पहुंचे थे, लेकिन उस दौरान दोनों देशों के बीच कड़वाहट देखने को मिली। बाद में दक्षेस वित्त मंत्री शिखर सम्मेलन में अरुण जेटली नहीं पहुंचे। जन्नत को जहन्नुम नहीं बनने देने का ऐलान करने वाली महबूबा मुफ्ती कश्मीर में शांति का माहौल तलाशने के लिए आज प्रधानमंत्री से मिलने वाली है। महबूबा कल ही दिल्ली पहुंच गई थी और आज उनका पीएम से मिलने का कार्यक्रम है, लेकिन कश्मीर को लेकर महबूबा ने अपना रुख परसों ही साफ कर दिया था। गौरतलब है कि बुरहान वानी के एनकाउंटर के बाद से कश्मीर में माहौल खराब है। 50 दिन से श्रीनगर ठप पड़ा है। रोज कहीं ना कहीं से हिंसा की खबरें आती रहती है। स्थिति पर पीएम भी चिंता जता चुके हैं, जिसके बाद परसों गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने श्रीनगर जाकर तमाम लोगों से शांति बहाली पर बात की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पीओके बलूचिस्तान और गिलगित बलूचिस्तान पर दिए गए बयान से मुंबई ब्लास्ट के मास्टरमाइंड और मोस्ट वांटेड आतंकी हाफिज सईद हाफिज सईद बौखला गया है।
इस बात से बौखलाए आतंकी सईद ने पाकिस्तानी सरकार के लोगों को भड़काते हुए कहा, इस्लामाबाद वाले में बैठे लोग खामोश है, नोटिस लेना चाहिए था, मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए था, लेकिन वे चुप बैठे हैं। ये क्या तरीका है? तुम्हारे दुश्मन आज बलूचिस्तान और गिलगित बाल्टिस्तान की बातें कर रहे हैं। वैसे इस वीडियो मैसेज से पहले कुछ दिन पहले भी मुंबई हमलों के मास्टरमाइंड ने पाकिस्तानी आर्मी चीफ से कहा था कि वो कश्मीर में ना सिर्फ सेना भेजे बल्कि मोहम्मद अली जिन्ना के लंबित आदेश का पालन करे। अब इस नए वीडियो में आतंकी सईद घबराया हुआ, हैरान और बहुत संभल कर बातें भी करता दिख रहा है और जंग की बात करने वाला आंदोलन की बात कर रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को मंत्री परिषद की बैठक में घोषणा की कि 2020, 2024 और 2028 में होने वाले अगले तीन ओलंपिक खेलों के लिए भारतीय खिलाड़ियों के प्रभावी प्रतिनिधित्व के उद्देश्य से विस्तृत कार्य योजना बनाने के लिए कार्यबल का गठन किया जाएगा। ओलंपिक 2020 का आयोजन टोक्यो में किया जाएगा। कार्यबल खेल सुविधा, ट्रेनिंग, चयन प्रक्रिया और अन्य संबंधित मामलों में समूची रणनीति तैयार करेगा। कार्यबल में उन लोगों को शामिल किया जाएगा जो घरेलू विशेषज्ञ होंगे और बाहरी लोगों को भी शामिल किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि कार्यबल का गठन अगले कुछ दिनों में किया जाएगा। भारत ने हाल में संपन्न रियो खेलों में 118 खिलाड़ियों का अपना अब तक का सबसे बड़ा दल भेजा था। रियो ओलंपिक में भारत की तरफ से जिम्नास्टिक के फाइनल में टॉप चार तक पहुंचने वाली जिम्नास्ट दीपा कर्माकर ने पीएम मोदी को शुक्रिया कहा। बता दें कि ये शुक्रिया इसलिए कहा गया है क्योंकि पीएम मोदी ने शुक्रवार को अगले तीन ओलंपिक खेलों की तैयारियों के लिए टास्क फोर्स बनाने का फैसला लिया है। ये टास्क फोर्स भारतीय खिलाड़ियों के प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए सुविधाओं, प्रशिक्षण और चयन संबंधी योजना तैयार करेगी। दीपा ने कहा, सर को शुक्रिया कहना चाहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आने वाले ओलंपिक में हम और ज्यादा मेडल लेकर आएंगे। मेरा मानना है कि इसका नतीजा बेहद अच्छा रहेगा। मुस्लिम उपदेशक Zakir Naik और उनकी संस्था Islamic Research Foundation के लिए बुरी खबर है। एक अंग्रेजी अखबार के मुताबिक केंद्र सरकार जल्द ही Zakir Naik के खिलाफ आतंकवाद से संबंधित मामलों में आरोपी या दोषी 50 से ज्यादा लोगों को आतंकवाद के लिए मोटिवेट करने के जुर्म में आतंकवाद निरोधी कानून के तहत चार्ज लगा सकती है। इसके अलावा Naik के NGO को भी बैन करने की पूरी तैयारी कर ली गई है। खबरों के मुताबिक इंटेलिजेंस ब्यूरो ने होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह को Naik की स्पीच की एक लिस्ट दी है, जिसे इस कार्रवाई से जोड़कर देखा जा रहा है। बता दें कि पहले भी आईएस में शामिल होने गए मुंबई के चार स्टूडेंट भी Naik को फॉलो करते थे। कालाहांडी में एक आदिवासी व्यक्ति को 10 किलोमीटर तक अपने कंधे पर पत्नी का शव ढोने के मामले में अस्पताल और सुरक्षा कर्मियों से गलती होने की बात स्वीकार करते हुए ओडिशा सरकार ने आज कहा कि दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। बेंगलुरु में आयोजित ओडिशा निवेशक सम्मेलन 2016 के इतर मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने कहा ये काफी तकलीफदेह है। हमने जांच के आदेश दिए हैं और इसके जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। कालाहांडी की जिलाधिकारी ने भवानीपटना में संवाददाताओं से कहा कि जांच रिपोर्ट से पता चला है कि जिला मुख्यालय अस्पताल जहां महिला का उपचार हुआ, वहां के कर्मचारियों और सुरक्षा एजेंसी से गलती हुई। उन्होंने कहा कि जिम्मेदारी तय करने के बाद घटना के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। साथ ही कहा कि अस्पताल में सुविधाएं बेहतर करने के लिए कदम उठाए जाएंगे। स्कॉर्पियन दस्तावेज लीक मामले का विसल ब्लोअर हजारों पृष्ठों के डेटा का डिस्क सोमवार को ऑस्ट्रेलिया सरकार को सौंपेगा। समाचार पत्र द ऑस्ट्रेलियन ने शुक्रवार को ये जानकारी दी। अखबार के अनुसार इस अनाम विसल ब्लोअर की पहचान से ऑस्ट्रेलियाई अधिकारी पहले ही अवगत है। इस समाचार पत्र के सप्ताहांत संस्करण में छपी खबर में कहा गया है कि सोमवार को जब उसने अपनी खबर को लेकर फ्रांसीसी कंपनी डीसीएनएस से लीक के बारे में टिप्पणी के लिए संपर्क किया, तब तक इस बारे में भारत और फ्रांस के पास कोई जानकारी नहीं थी। द ऑस्ट्रेलियन ने कहा कि विसल ब्लोअर चाहता है कि ऑस्ट्रेलिया को ये पता चले कि उसका भविष्य का पनडुब्बी साझेदार फ्रांस पहले ही भारत की नई पनडुब्बियों से जुड़े गोपनीय डेटा पर अपना नियंत्रण खो चुका है। रियो ओलंपिक में देश का नाम रोशन कर लौटी देश की बेटी साक्षी मलिक का देश भर में जोरदार स्वागत हुआ, लेकिन वतन वापस लौटने के बाद साक्षी ने सबसे पहले अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर ट्वीट कर टीम इंडिया के विस्फोटक बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की है। टीम इंडिया के धुरंधर बल्लेबाज रहे सहवाग ने साक्षी की इस ख्वाहिश को पूरा करने में बिल्कुल भी देरी नहीं की और बीते दिन साक्षी के साथ उन्होंने मुलाकात की। मुलाकात की तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर कर उन्होंने लिखा, मिलकर बहुत अच्छा लगा साक्षी मलिक, उन्होंने मुझसे कुश्ती नहीं की, इसलिए देश पर गर्व करने वाला पल देने के लिए आपको आराम से बधाई दी। सहवाग से मुलाकात के बाद सिल्वर गर्ल साक्षी ने भी ट्वीट कर कहा, वीरेंद्र सहवाग सर मिलने के लिए शुक्रिया, आप शानदार शख्सियत है। भारत और वेस्टइंडीज आज अमेरिकी सरजमी पर पहले क्रिकेट मुकाबले में आमने सामने होगी, तो इस खेल को नए बाजार तक पहुंचाने पर आईसीसी की नजरें टिकी होंगी। भारत और वेस्टइंडीज के बीच अगले दो दिन दो टी ट्वेंटी मैच खेले जाएंगे। भारतीय टीम अमेरिका में पहली बार कोई प्रतिस्पर्धा मैच खेलेगी। कैरेबियाई सरजमी पर चार टेस्ट मैचों की सीरीज जीतने के बाद भारतीय टीम यहां पहुंची है। टी ट्वेंटी टीम की कमान कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के हाथों में होगी। ये मैच ब्रोवार्ड रीजनल पार्क में खेले जाएंगे, जो अमेरिका में एकमात्र आईसीसी से मान्यता प्राप्त वनडे स्टेडियम है। इस पर पिछले महीने कैरिबा इस पर पिछले महीने कैरिबियाई प्रीमियर लीग के छह मैच हो चुके हैं। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। तब तक के लिए नमस्कार।